हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं जुगल किशोर स्वामी आपके बीच में एक बार फिर उपस्थित हूँ। तो देखिए दोस्तों, अपना जो लास्ट वीडियो था उसमें हम जो लेसन पढ़ रहे थे अपने LOCUS बिन्दुपथ वाला, वो लेसन आज हम इसमें कंप्लीट करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो देखिए अपने जो क्वेश्चन बचे हुए थे, इसका लास्ट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर टेन था। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या दिया हुआ है कि दो एक एंगल दे रखा है ए बी सी, ये ए ये बी और ये बिंदु क्या है, कोई सी है। तो अपने को ये बोल रहा है कि ए बी तथा बी सी ए सी से समान दूरी पर कोई बिंदु है पी, और ये इसका बिंदु पथ है, इसको इस कोण को समद्विभाजित यानी एंगल बाइसेक्टर करेंगे। यानी ये क्या कह रहा है कि ये इसे समान दूरी पर है, तो ये लो हमने यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बना लिया और यहाँ पे भी 90 डिग्री का एंगल बना लिया। इसका नाम एम रख दिया और इसका नाम एन रख दिया। और ये पहले क्वेश्चन में बोल रहा है कि एम पी और एन पी क्या है, इक्वल है। सबसे पहले अपने को जो चीज़ दिया हुआ है गिवन that में दिया है, एक एंगल दिया है उसका नाम है बी ए सी, और इसमें क्या दिया है P M is equal to P N. अपने से सिद्ध क्या करवा रहा है, सिद्ध करना है कि ये एंगल और ये एंगल क्या है, इक्वल है। इस एंगल का नाम क्या है, N A P, angle A N A P is equal to M A P, angle M A P. और देखिए इसका हम हल किस प्रकार करते हैं। ये अपनी रचना है कि पी एन परपेंडिकुलर है, ये इसकी रचना की है हमने। पी एन परपेंडिकुलर है किस पे, ए बी पर। उसके बाद पी बी लंब है किस पे, ए सी पर। अब हम इसका हल कर रहे हैं। अपने पास दो ट्राइएंगल बन रहे हैं, उस ट्राइएंगल का नाम है N A P, N A P और triangle M A P. इन दोनों ट्राइंगलों को कॉन्ग्रेंट यानी सर्वांगसम सिद्ध करना चाहते हैं। तो सर्वांगसम सिद्ध करने के लिए कम से कम तीन बातें सिद्ध करनी होती है अपने को। सबसे पहले ये लिखेंगे कि N P N P is equal to क्या है, एम पी। क्यों? क्योंकि दिया हुआ है। उसके बाद ये लिखेंगे A P is equal to क्या आ गया, ए पी आ गया। ये क्या आ गया, उभयनिष्ठ। इसके बाद यहाँ पर ये एन 90 डिग्री का है और एम 90 डिग्री का है, तो यहाँ से आ गया एन और एम, ये 90 डिग्री एंगल के हैं। अब यहाँ से जो रूल लग गया वो राइट हैंड साइड, यानी राइट हैंड साइड क्या अर्थ होता है, देखिए यहाँ से आर एच एस नियम से आर का अर्थ हो गया राइट एंगल यानी समकोण, एच का अर्थ हो गया हाइपोटेंस यानी कर्ण, एस का अर्थ हो गया साइड यानी भुजा, समकोण भुजा कर्ण भी नियम कह सकते हैं ये। तो ये आर एच एस नियम आ गया ये। अब ये ट्राइएंगल क्या आ गया, सर्वांगसम आ गया, तो यहाँ लिखेंगे N A P triangle N A P congruent है ट्राइएंगल एम ए पी की। तो यहाँ से लिखेंगे सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत कोण और संगत भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है। क्योंकि कोई भी ट्राइएंगल होता है वो अगर सर्वांगसम हो गया तो उसके सभी अंग क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। तो इसमें सभी अंग क्या होते हैं, या तो कोण होगा या भुजा होगी, जबकि यहाँ पे अपने को किसकी आवश्यकता है, कोण की आवश्यकता है। तो कोण का लिखेंगे कि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत कोण बराबर होते हैं, बराबर होते हैं। अगर इसके संगत कोण बराबर हैं तो यहाँ क्या आ गया, एन ए पी और एम ए पी क्या आ गया, इक्वल आ गया। तो अपने को तो यही बात सिद्ध करनी थी, तो यहाँ आ गया N A P is equal to M A P, यही बात अपने को सिद्ध करनी थी। ये अपना क्वेश्चन नंबर था टेन। अब अपने एक्सरसाइज है वो दस पॉइंट दो है, वो कंप्लीट हो गई। अब हम इसमें कुछ सन्ड्री यानी विविध के पार्ट बचा है।
अब देखिए अपने को इसका विविध का फर्स्ट क्वेश्चन, विविध का फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट में ये बोल रहा है कि भुजाओं से समदूरस्थ बिंदु क्या कहलाता है या शीर्षों से समदूरस्थ बिंदु क्या कहलाता है, इनके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखो भुजाओं से अगर समदूरस्थ बिंदु होगा ना तो वो क्या काम आएगा, क्योंकि उसको एंगल बाइसेक्टर यानी कोण समद्विभाजक करना पड़ेगा। अगर अंतः केंद्र, ये अंतः केंद्र है तो ये क्या होगा, अंदर की ओर वृत्त खींचने के काम आएगा। तो ये हमेशा किससे, भुजाओं से क्या आएगा, समान दूरी पर आएगी, क्योंकि ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, ये भी। अगर ये प्री के अंदर लिया जाए तो ये क्या आ जाता है, शीर्षों से समान दूरी पर, क्योंकि ये बाहर की ओर वृत्त खींचने के काम में आता है। अपने को फर्स्ट क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि शीर्षों से समदूरस्थ बिंदु क्या कहलाता है, परिघ के अंदर, यानी सरकम सेंटर कहते हैं। और अगर अपने को भुजाओं से समदूरस्थ बिंदु पूछे तो क्या कहलाएंगे, अंतः के अंदर कहलाएगा। उसके बाद question number two, question number two में ये बोला गया है कि गुरुत्वीय केंद्र होता है। अब गुरुत्वीय केंद्र कैसे होता है कि ये एक ट्राइएंगल है, इसका नाम है ए बी सी। अब यहां से इसकी मीडियन आ गई, मीडियन आएगी वो इसको दो भागों में विभाजित करेगी। अब इसको दो भागों में विभाजित करेगी तो जहां भी ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा, को माध्यिका इंटरसेक्ट करेगी, वो क्या होता है कि यहां से प्री के प्री के अंदर हो जाता है, क्योंकि प्री के अंदर इस भुजाओं को समान दो भागों में विभाजित करता है। वैसे समबाहु त्रिभुज होता है उसका प्री के अंदर, अंतः के अंदर और लंब के अंदर एक ही बिंदु पर होता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, गुरुत्व के अंदर भी हम बोल सकते हैं कि समबाहु त्रिभुज में। तो अब इसका सेकंड क्वेश्चन देखो, यहाँ से माध्यिका आ जाएगी। अब देखो ये इसका सेकंड क्वेश्चन हो गया। अब हम क्वेश्चन करेंगे थर्ड क्वेश्चन। तो इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड कि समतल में लुढ़कने वाला एक सर्कल है और वो यहां से ऐसे जाएगा, क्योंकि ये दूरी क्या रहेगी, हमेशा क्या रहेगी, इक्वल रहेगी, यानी ये दूरी हमेशा क्या रहेगी, समान रहेगी, चाहे कहीं कितनी दूर आगे चले जाए। तो ये साइड और ये साइड, ये जो भुजा बनेगी और ये भुजा क्या हो जाएगी, समतल की क्या हो जाएगी, समांतर हो जाएगी।
ये अपना क्वेश्चन नंबर थर्ड था। फिर देखिए अपने को question number four, question number four में हम पीछे पढ़ के भी आए थे। एग्जाम्पल नंबर टू और थ्री, दस पॉइंट दो के एग्जाम्पल नंबर टू और थ्री। अगर किसी ट्राइएंगल की दो माध्यिकाएं इक्वल हो तो वो क्या कहलाता है? समद्विबाहु त्रिभुज। दो माध्यिकाएं इक्वल हो तो समद्विबाहु, तो इसमें तो दो माध्यिका पूछा है। अगर अपने को किसी ट्राइएंगल की तीनों माध्यिकाएं समान दे दी जाए तो वो क्या हो जाता है? समबाहु। अगर दो माध्यिकाएं इक्वल दे दी जाए, बराबर दे दी जाए, तो वो कौन सा त्रिभुज होता है? समबाहु। क्यों होता है वो हम 10.2 से पहले जो एग्जाम्पल नंबर टू और एग्जाम्पल नंबर थ्री किए थे उसमें अपने यही बात सिद्ध की थी। अपने को यही दिया हुआ था कि किसी त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएं बराबर हो तो सिद्ध कीजिए कि वो समबाहु त्रिभुज है। अगर किसी त्रिभुज की दो माध्यिकाएं बराबर हो तो सिद्ध कीजिए कि वो एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो वही बात हमने सिद्ध की थी। यहाँ पर तो केवल ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बना। अब आगे देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में ये बोला गया है कि दो प्रतिच्छेदी रेखाएं, अभी हमने इस क्वेश्चन को दो तीन बार कर लिया हमने कि दो प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं और उसे समदूरस्थ बिंदु, ये बिंदु क्या है? पी है, तो वो आंतरिक समद्विभाजित करेगी। यानी वो क्या कर, ये कोण है, इसका नाम रख दिया ए बी सी। ये कोण क्या है? ए बी सी। अगर ये कोण ए बी सी है तो यहाँ से अपने ये देखेंगे कि ये इसको सम, इसका बिंदु पी का जो बिन्दुपथ है वो इस कोण को क्या कर देता है कि समान दो भागों में विभाजित कर देता है। अब देखो अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसके बाद देखिए अपने को ये बोला गया है कि एक कोई ट्राइएंगल है जिसका लंब केंद्र, परिकेंद्र और अंतः केंद्र समान होता है और गुरुत्व केंद्र ये सारे समान होता है, तो अपने को पता है कि वो एक ही कंडीशन में हो सकता है कि वो कौन सा त्रिभुज होता है, समबाहु त्रिभुज होता है। ये बात हम पीछे डिटेल से पढ़ भी चुके हैं। अब अगर अपने को एक बात और भी बोल रहा है आगे वाले क्वेश्चन में कि कोई भी ट्राइएंगल है और उस ट्राइएंगल का जो सरकम सॉरी ऑर्थो सेंटर है, लंब केंद्र है, वो शीर्ष पर स्थित है, तो वह कौन सा ट्राइएंगल होगा? वो कौन सा ट्राइएंगल एंगल होगा? समकोण। अगर ये क्यों होगा तो आप एक बार लास्ट वाला, इससे जो पीछे वाला वीडियो है वो देखिए। अगर अपने को ये बोल दिया जाए कि एक ट्राइएंगल है और उसका लंब केंद्र है वो बाहर स्थित है, तो वो कौन सा त्रिभुज होगा? वो त्रिभुज होगा अधिक कोण त्रिभुज, क्योंकि अधिक कोण त्रिभुज में इस साइड की ओर होगा, यहाँ से ऐसे आगे मिलेगा।
ये था अपना क्वेश्चन। उसके बाद घड़ी के पेंडुलम के द्वारा घड़ी के पेंडुलम का बिन्दुपथ। अब देखो घड़ी का पेंडुलम है वो ऐसे गति करता है, ऐसे गति करेगा। देखिए घड़ी के पेंडुलम, घड़ी के पेंडुलम इस प्रकार जो गति करेगा, अगर इस प्रकार गति करेगा तो ये कैसे क्या बना है, एक त्रिज्याखंड जैसी आकृति बन रही है। लेकिन अपने को घड़ी के पेंडुलम की गति का बिन्दुपथ चाहिए तो इसको क्या बोलते हैं हमें, चाप। किसका चाप है ये, वृत्त, सर्कल का चाप है ये। अब देखो इसका लास्ट क्वेश्चन, जो विविध का लास्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन है, वो किस प्रकार दे रखा है। अपने को एक ट्राई एंगल दे रखा है और उस ट्राई एंगल का नाम है ए बी सी। ट्राई एंगल है A B C, A B C. और अपने को ये बोला गया है कि इस ए बी तथा बी सी तथा ए सी का मध्य बिंदु कि ये बिंदु ई दे रखा है, ये बिंदु, ये बिंदु डी दे रखा है, ये बिंदु ई दे रखा है और ये बिंदु एफ दे रखा है, और ये बिंदु क्या है, इसके मध्य बिंदु है। तो इसको हमने मिला दिया, इसको यहाँ से मिलाएंगे तो ए डी किसका काम करेगी, माध्यिका का काम करेगी। तो सबसे पहले जो दिया है वो लिख देते हैं, दिया है ट्राइएंगल है ए बी सी और अपने को ये दे रखा है कि बी सी, ए सी तथा ए बी का मध्य बिंदु क्रमश डी ई तथा एफ है, डी ई तथा एफ है। अगर डी ई एफ है तो अपने से सिद्ध क्या करवा रहा है कि इस बिंदु का नाम हमने रख दिया ओ। तो जैसे ही अपने को क्या सिद्ध करो, सिद्ध क्या करवा रहा है देखिए, सिद्ध अपने को करना है कि एफ ओ और ओ ई इक्वल है और ए ओ इक्वल है ओ डी के, ये बात हमें सिद्ध करनी है। तो सबसे पहले यहाँ से देखिए कि एक ट्राइएंगल है, इस ट्राइएंगल का नाम क्या है, ए बी सी। मध्य बिंदु पर मैं लगाएंगे इसमें कि ए बी ए बी तथा बी सी का मध्य बिंदु क्या है, एफ और डी है। ए बी तथा बी सी का मध्य बिंदु क्रमश ए बी तथा बी सी का मध्य बिंदु क्रमश एफ तथा डी है, एफ तथा डी है। अगर ये एफ तथा डी हैं तो एफ डी पैरेलल होगा किसके, एफ सी के। एफ डी पैरेलल होगा ए सी के। क्यों होगा? क्योंकि मध्य बिंदु पर में से। अगर ये मध्य बिंदु पर में से पैरेलल हैं तो ये पूरी साइड है वो इस साइड के, तो ए सी की हाफ क्या है, ए ई, तो एफ डी पैरेलल है किसके, एफ डी पैरेलल है किसके, एफ डी है वो समांतर है किसके, ए ई के। तो अब इसी प्रकार हम कहेंगे ए सी तथा बी डी का मध्य बिंदु क्या है, ए सी तथा बी सी का मध्य बिंदु ई तथा डी है। ई तथा डी है तो ये साइड मध्य बिंदु पर में से क्या आ जाएगा, ई डी पैरेलल है किसके, ई डी पैरेलल है किसके, ए सी के। क्यों? मध्य बिंदु पर में से। ये इसके पैरेलल आ गई। अब E D parallel A B के हैं, सॉरी यहाँ ए बी और ये क्या आ गई, पैरेलल आ गई। अब ई डी के ए बी पैरेलल पैरेलल आ जाएगी, तो यहाँ से क्या आ गया कि ई डी पैरेलल है किसके, ए एफ के। ये इक्वेशन क्या आ गई, सेकंड आ गई। तो यहाँ से इक्वेशन फर्स्ट तथा सेकंड से, इक्वेशन फर्स्ट में क्या था कि यहाँ पे है, ये इक्वेशन फर्स्ट है कि एफ डी पैरेलल है किसके, ए ई के, और इक्वेशन सेकंड क्या है, ए डी पैरेलल है किसके, A E D, E D parallel है किसके, ई डी और ई एफ पैरेलल है। अब यहाँ से देखो एफ डी तो ये आ गई और ए ई ये आ गई और ई डी ये आ गई और ए एफ ये आ गई। तो यहाँ से कह सकते हैं कि ए ई या ए एफ डी ई आते हैं, ए एफ डी ई समांतर चतुर्भुज।
अगर ये समांतर चतुर्भुज है तो अपने को पता है कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। तो यहाँ लिख लिख रहा हूं कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो समांतर चतुर्भुज के विकर्ण क्या हो गए, एफ ई और ए डी हो गया। तो यहाँ से ए ओ और डी ओ इक्वल आ गया और यहाँ से एफ ओ और ई ओ क्या आ गया, इक्वल। यही बात अपने को सिद्ध करनी थी। तो देखिए दोस्तों, अपना ये क्वेश्चन नंबर था नाइन, इसका लेसन नंबर टेन का अपना लास्ट क्वेश्चन था और इसके साथ ही अपना लेसन नंबर टेन है, LOCUS है, बिन्दुपथ है, वो ख़त्म हो गया है। तो अब हम नेक्स्ट मिलेंगे एक न्यू टॉपिक के साथ। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना और सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।